है गाइस आप सभी का स्वागाते ड्रोइड राक्स यूटूब चैनल में आज की और एक न्यू वीडियो में आप सभी के लिए लेकर आया हूं फोर बेस्ट पीडिये बीडर एन एडिटर और इन सब्सक्राइब एप्लिकेसं को यूज करके आपकी फॉर्म में पीडिये फा यूज कर सकते हैं इस भले पीडिये फाइल को रीडियो बीसा मिलता है जैसे कि यहाँ पर अगर आप इस हैंड आयकेम पर किलिए करते हैं तो किसीफी टेक्स को करने के लिए आपको साइक्यल क्रिएट करना होगा तो एक साथ आप बहुत सा टेक्स को भी एक हैंडी यूसपूल फीचर है और अगर आप किसी भी पीडियुट करने के लिए सेटिंग पर जाते तो यहां पर आप single page mode में read कर सकते हैं, continuous page mode में read कर सकते हैं, auto reduction on कर सकते हैं और off कर सकते हैं और यहां पर आपको horizontal on off का feature भी मिलता है और अगर आप color change करना चाहते हैं तो color भी change कर सकते हैं आपकी हिसाब से और इस PDF application का सबसे best feature यहां पर आगर आप more setting पर जाते हैं turn page by volume button इसको अगर on करेंगे तो किसी भी PDF file की page को next करने के लिए आपको बार बार slide करने को कोई ज़रूत नहीं है, just आपको volume button प्रेस करना है, automatically next page हो जाएगा तो यह पर जो बहुत ही अच्छा लगा इस PDF application में, so अगर आप tools पर जाएंगे तो यहां पर आप किसी PDF file को compress कर सकते हैं, export कर सकते हैं, किसी लार्क image में और अगर आप किसी भी text को edit करना चाहेंगे, तो text भी edit कर सकते हैं, लेकिन यहां पर आपको पैसा paid करना होगा, जी हां यह एक paid feature है, तो मेरे चल पर आपको एक video मिलेगा, जहां पर मैंने आपको सिखाया, कैसे आप Hindi text को edit कर पाएंगे, बिल्कुल free में, अगर आपको PDF file edit कर सिखना है, तो पर दे कार्ट पे click कर सकते हैं, जहां पर मैंने एक playlist भी दे दिया है, second PDF application के नाम है, जोडो PDF, यह भी एक popular PDF application है, क्योंकि इसमें भी आपको अच्छे अच्छे feature देखने मिलता है, जैसे कि किसी भी PDF page को next करने के लिए, यहां पर एक line देखने मिलता है, इस line पर अगर जैसे slide करेंगे, किसी भी page पर आप direct next कर सकते हैं, यह भी एक बहुत ही आच्छा feature है, किसी भी page को read करने के लिए, यहां तकि अगर आप इस website के corner पर click करेंगे, तो किसी भी PDF page की thumbnails को आप view कर सकते हैं, और किसी भी page में jump कर सकते हैं, यह भी एक आच्छा useful feature जिसको अगर कर सकते हैं, और अगर आप किसी PDF file को edit करना अच्छात है, तो इसलिए आपको edit icon पर click करना है, और यहां पर किसी PDF file का color को change कर सकते हैं, highlight कर सकते हैं, translate कर सकते हैं, अगर आपके phone में already translation application install हैं तो, और यहां पर text को underline कर सकते हैं, और आप stamp भी add गार सकते हैं, जिहां इस पीडियव एप्लिकेशन में और आप यहां पर इमिजस को एड़ गर सकते हैं आपकी हिसाब से सिगनेचर भी एड़ कर सकते हैं तो यह भी एक अच्छा पॉपुलर पीडियव एप्लिकेशन है जिसको यूज करके आप पीडियव फैल को एडिट कर सकते हैं जो कि बहुत फूरको किलिक करना है यहां पर आपके ऐसे फॉटॉ की सिल्ल निलता है आपको पुण कर सकते हैं यहां पर आप किसी पीडियाप का पेज को दिलीट भी कर सकते हैं तो अच्छा अच्छा फीचर है इस पीडिएप एप्लिकेशन में जहां पर जो है आप मेनी मूर आप्शन में पीडियाप को एडिट कर पाएंगे नेक्स्ट एन फोर्थ नमबर पीडियाप एप्लिकेशन का नाम है फोक्सीट पीडियाप यह वन अब दे बेस एनी मोर आप्शन देखने मिलता है तो यहां पर आप सिंगल पेज मोड में किसी भी पीडियाप को रीट कर सकते हैं अगर आप इस रीपलो आप्शन को क्लिक करेंगे तो किसी पीडियाप को आप जूम कर सकते हैं जूम आउट भी कर सकते हैं यहां पर आपको डार्क मोड क बिल्कुल भी चुबेगा नहीं जो कि इस एप्लिकेसर मुझे यह सबसे अच्छा फीचर लगा और इस पीडियेव एप्लिकेसर सबसे बेस्ट फीचर रहा है इस पीक जी हां किसी भी टेक्स को अगर इस तरह देट करके रखेंगे तो यहां पर देख सकते इस पीक का फीचर स्मार्टफोंस इस एर्फॉर्डबल प्राइशे तरह क्यात्य है जो कि यह पीटर मुझे बहुत ही कमाल का लगा जो कि हर किसी पीडिया रीडर को यह एप्लिकेसर यूज्ट तो जरूर चाहिए तो है ना एक कमाल का feature इस पीडिव एप्लिकेसन में जो आप ट्राइ कर सकते हैं सुगाइस इस वीडियो में आप सभी को बेच पीडियप एडिटर एंड रीडर बता दिया है जो आप किसी पीडियप फाइल को रीट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं वैसे तो इनस भी चाहरा से लाइक किजिए चल कर सब्सक्राइब किजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूले क्योंकि एसाई वीडियो मेरे चल पर अप्लोड करते रहता हूं